Doctor Hemendra Arora BA second year macro economics के विद्यार्थियों को आज पांचवी यूनिट के अंदर Domar model को एक्सप्लेन करूंगा। डोमर द्वारा तैयार किया गया आर्थिक वृद्धि का मॉडल इस प्रश्न से जुड़ा हुआ है, चूंकि निवेश द्वारा उत्पादन क्षमता तथा आय में वृद्धि होती है, इसलिए निवेश में वृद्धि की दर क्या हो जिससे उत्पादन क्षमता में वृद्धि एवं आय में वृद्धि की दर समान हो जाए तथा पूर्ण रोजगार बनाए रखा जा सके। आय में वृद्धि जो होती है वो मांग पक्ष का निर्धारण करती है, जबकि उत्पादन क्षमता में वृद्धि पूर्ति पक्ष को निर्धारित करती है। दीर्घकालीन संतुलन की वृद्धि के लिए मांग तथा पूर्ति में समानता आवश्यक है। अब हम आगे देखते हैं, अर्थव्यवस्था में निवेश को हम आई के रूप में सिंबल काम में लेते हैं तथा नवनिर्मित पूंजी की उत्पादकता प्रोडक्टिविटी को सिग्मा के रूप में व्यक्त करते हैं। अर्थव्यवस्था द्वारा किए गए उत्पादन में कुल विशुद्ध वृद्धि जो होती है वो आई मल्टीप्लाइड बाई सिग्मा के रूप में व्यक्त की जाती है, जो कि कुल पूर्ति पक्ष को दर्शाती है। मांग पक्ष प्रोफेसर केन्स के गुणक द्वारा निर्धारित होता है और यह बचत की सीमांत प्रवृत्ति एमपीएस के प्रतिलोम के बराबर होता है। एमपीएस को अल्फा के रूप में व्यक्त करने पर आय में वृद्धि गुणक वन अपॉन अल्फा को निवेश में वृद्धि डेल्टा आई से गुणा करने पर प्राप्त किया जा सकता है। इस प्रकार वृद्धि की स्थायी इस प्रकार वृद्धि की स्थायी स्थिति के लिए कुल पूर्ति का कुल मांग के बराबर होना आवश्यक है। इसलिए मॉडल का समीकरण इस प्रकार होगा, one upon alpha multiplied by delta I equal to I into sigma. समीकरण की बाईं ओर का पक्ष जो है आय की वृद्धि दर को दर्शाता है, इसलिए मांग पक्ष को व्यक्त करता है, तथा दाईं ओर उत्पादन क्षमता की वृद्धि दर है जो पूर्ति पक्ष को निर्धारित करती है। अब हम क्या करते हैं, डोमर के समीकरण में दोनों पक्षों को अल्फा से गुणा कर देते हैं और आई से भाग दे देते हैं। तो जब हम लेफ्ट हैंड साइड में अल्फा से गुणा करेंगे तो अल्फा और अल्फा कैंसिल हो जाएगा और लेफ्ट हैंड साइड बन जाएगी, और आई से भी भाग देना हमको तो डेल्टा आई अपॉन आई हो जाएगा। राइट हैंड साइड में जब हम अल्फा से गुणा करेंगे तो अल्फा और सिग्मा तो आ जाएगा, और राइट हैंड साइड में आई और नीचे वाला जब आई से डिवाइड करेंगे तो वो कैंसिल हो जाएगा, तो ये बन जाएगा delta I upon I is equal to alpha into sigma. इससे ये पता चलता है कि वृद्धि की स्थायी स्थिति तभी संभव है जब निवेश की वृद्धि दर, निवेश की वृद्धि दर के लिए हमने सिंबल काम में लिया डेल्टा आई अपॉन आई, तो निवेश की वृद्धि दर जो है अल्फा इंटू सिग्मा हो। यदि अल्फा 25% वार्षिक है और सिग्मा जो है 10% वार्षिक है और वाई जो है 100 करोड़ रुपए है, प्रतिवर्ष है तो पूर्ण रोजगार बनाए रखने के लिए आवश्यक निवेश होगा hundred into ten divided by hundred which is equal to ten crore. और उत्पादन क्षमता में वृद्धि निवेश को सिग्मा से गुणा करने पर ज्ञात की जा सकती है तो ये बन जाएगी hundred into hundred hundred into ten into twenty five divided by hundred into hundred which is equal to two point five crore. यदि उपयुक्त क्षमता को रोकना है तो राष्ट्रीय आय में 2.5 करोड़ रुपए की वृद्धि होनी चाहिए। आय में वृद्धि की सापेक्ष दर निरपेक्ष दर को आय से भाग में देने पर प्राप्त होती है और अल्फा इंटू सिग्मा बराबर है 2.5 परसेंट। इस प्रकार यदि पूर्ण रोजगार बनाए रखना है तथा उपयुक्त क्षमता को रोकना है तो आय में वार्षिक वृद्धि की दर 2.5 होनी चाहिए। केन्स द्वारा प्रस्तुत अल्पकालीन व्याख्या में आय का स्तर एक स्तर बनाए रखने के लिए बीते हुए कल की बचत का निवेश हो जाना चाहिए, परंतु दीर्घकाल में पूर्ण रोजगार बनाए रखने के लिए इतना पर्याप्त नहीं है। आज का निवेश बीते हुए कल की बचत से अधिक होना चाहिए तथा कल का निवेश आज की बचत से अधिक होना चाहिए। निवेश में बढ़ती हुई निरपेक्ष दर से में वृद्धि होना आवश्यक है। पर्याप्त निवेश के अभाव में आज बेरोजगारी बढ़ेगी और यदि आज द्वारा किया गया निवेश पर्याप्त है तो कल और भी अधिक निवेश की आवश्यकता होगी ताकि मांग का विस्तार हो, बढ़ी हुई क्षमता का प्रयोग हो सके और कल पूंजी का अत्यधिक संग्रह न हो। उसी स्तर पर बने रहने के लिए भी अर्थव्यवस्था को तेजी से आगे बढ़ना होता है, अन्यथा वह नीचे की ओर खिसकने लगेगी। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में निरंतर आगे की ओर बढ़ते रहने के लिए अनेक बाहरी प्रेरक शक्तियों की आवश्यकता होती है। ऐसा न होने पर अर्थव्यवस्था मंदी और बेकारी के जाल में फंस जाती है। आज हम Domar model को यहीं फिनिश करते हैं और कल हम सम, सम्मिलित रूप से हैरोड Domar model को डिस्कस करेंगे।